दोस्तों Hssc CET परीक्षा को लेकर जो है अभी अभी एक बड़ी खबर आई है। चेयरमैन साहब का जो है दोस्तों बड़ा बयान है। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को Subscribe नहीं किया तो Please Subscribe कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. जॉब या जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए YouTube channel Yogi Smart को Subscribe जरूर करें और Telegram Channel से भी दोस्तों आप जरूर जुड़ें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. दोस्तों Hssc Group D CET परीक्षा को लेकर जो है अभी अभी एक बड़ी खबर आई है, वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना। और अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को Subscribe आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर जरूर करें। दोस्तों आपके लगातार कमेंट आ रहे थे कि ग्रुप डी सीईटी जो परीक्षा है आपकी 21 और 22 अक्टूबर को, इसमें जो है दोस्तों Negative Marking होगी या फिर नहीं होगी, क्योंकि ग्रुप सी में जो है दोस्तों एक पांचवा विकल्प जो है वो आपको दिया गया था। ग्रुप सी में भी जो है दोस्तों आपकी Negative Marking नहीं थी, लेकिन अगर आप पांचवें विकल्प को नहीं भरते हैं, जो एक भी ऑप्शन को अगर आप टिक मार्क नहीं करते हैं, क्वेश्चन को खाली छोड़ते हैं, इस दौरान जो है दोस्तों आपके मार्क्स काटे जाएंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों चेयरमैन साहब ने भी इसमें बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि 21 और 22 अक्टूबर को चार शिफ्टों में होने वाली जो परीक्षा है, इसमें आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खत्री ने बताया कि इसमें कुल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। हर क्वेश्चन में जो है दोस्तों 0.95 जो मार्क्स आपके मिलने वाले हैं। अगर कोई उत्तर गलत हुआ तो उसमें कोई Negative Marking आपकी नहीं होने वाली है। अगर आप आंसर को गलत कर देते हैं तो इसमें आपकी Negative Marking नहीं रहेगी। लेकिन अगर आप जो पांच विकल्प जो आपको दिए जाएंगे, चार तो आपको ऑप्शन मिलेंगे, पांचवा आपको एक खाली जो है वो विकल्प मिलेगा। जिस प्रकार से आपने ग्रुप सी सीईटी एग्जाम में देखा था उसी प्रकार से ग्रुप डी में भी जो है दोस्तों इसी प्रकार से आपको पांच विकल्प दिए जाएंगे और पाँच मिनट आपको एक्स्ट्रा भी दी जाएंगी उसको भरने के लिए। उसको जो है दोस्तों आपने खाली नहीं छोड़ना है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो आप पांचवें विकल्प को भर सकते हैं, या फिर आप ये मान के चले कि आपको सभी क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट करने हैं, कोई भी क्वेश्चन आपने खाली नहीं छोड़ना है। अगर आपको नहीं आता है तो इस दौरान भी जो है दोस्तों आपने सभी क्वेश्चन जो है के ऑप्शन जो है फिल करने हैं। और अगर आते हैं तो अच्छी बात है, नहीं आते हैं तो आप उसको गोल दायरा जो है उसको भर के ज़रूर आए। अगर आप उसको नहीं भरते हैं तो इसमें 0.95 जो है आपके मार्क्स काट लिए जाएंगे। ये उस दौरान जो है दोस्तों आपकी Negative Marking होने वाली है। और इसी के साथ जो है दोस्तों आपके रोल नंबर जो हैं वो आपको आज या कल में जो है आपके एडमिट कार्ड जो है वो जारी होने शुरू कर दिए जाएंगे। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का जो लिंक है दोस्तों वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और Telegram Channel पर भी प्रोवाइड करवा दिया गया है।
जब भी आप परीक्षा के लिए जाएं दोस्तों, उसमें सबसे पहले जो आपको ओएमआर शीट दी जाएगी उसमें जो है आपने अपना नाम, रोल नंबर, बुकलेट नंबर, माता पिता का नाम, अन्य जो विवरण उसमें दिए गए हैं उन सभी को फिल करना है। अगर कोई खाली छोड़ते हैं तो आपका जो पेपर है उसको रद्द कर दिया जाएगा। भरने के लिए जो है नीला जो काला पेन है वो आपको वहीं पे मिलेगा, कुछ भी अपने साथ में नहीं लेके जाना। एक आईडी प्रूफ जो है अपने साथ में लेके जानी है और फोटो जो है वो अपने साथ में लेके जानी है। जिस प्रकार से ग्रुप सी में आप फोटो और अपनी जो आईडी प्रूफ लेके गए थे उसी प्रकार से इसमें भी जाना है। अंगूठे का निशान और आपने जो है सिग्नेचर करना बिल्कुल नहीं भूलना है। अगर आपके रह भी जाते हैं तो जो भी वहाँ पर ड्यूटी इंचार्ज है उससे आपने बोलकर अपने जो है अंगूठे लगाने हैं और सिग्नेचर जरूर करने हैं। अगर आप बाकी की डिटेल भर देते हैं और अगर आप अंगूठा नहीं लगाते हैं, सिग्नेचर नहीं करते हैं, तो इस दौरान भी जो है दोस्तों आपकी जो आंसर शीट है उसको रद्द कर दिया जाएगा, यानी कि आपकी उम्मीदवारी जो है उसको रद्द कर दिया जाएगा। फिलहाल ये सभी जो है दोस्तों आपने ध्यान रखने हैं और किसी भी प्रकार का उसमें कोई भी आपको स्क्रैच नहीं करना है, किसी भी प्रकार के रोल नंबर या फिर उसके साथ आपने कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। रोल नंबर के, के लेकर भी जो है दोस्तों आपके लगातार कमेंट आ रहे हैं कि एडमिट कार्ड जो है वो रंगीन लेके जाना है या फिर आप ब्लैक एंड वाइट लेके जाना है। तो हो सकता है तो दोस्तों आप अपना रंगीन लेके जाएं, सबसे अच्छा है, क्योंकि एडमिट कार्ड में केवल और केवल आपकी फ़ोटो के लिए ही जो है आपके एडमिट कार्ड जो है आपके देखे जाते हैं। रोल नंबर तो आपके ब्लैक एंड वाइट में भी दोस्तों दिख जाते हैं, लेकिन हो सके तो पॉसिबल हो तो आप रंगीन एडमिट कार्ड जो है वो लेके जाएं। जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें। Hssc भर्तियों से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए यूट्यूब चैनल Yogi Smart को Subscribe जरूर करें और Telegram Channel से भी दोस्तों आप जरूर जुड़े। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart.